मोदी के अमेरिका दोरे से पहले मोदी की मुसीबते कम होने का नाम नहीं ले रही है एक तरफ तो प्रधान मंत्री के तोर पर नरेंदर मोदी जी अमेरिका जाएंगे वहाँ पर 21 तोपों की सलामी की करिक्रम है लेकिन यहाँ पर खेल बिगडा पड़ा है खेल बिगडा पड़ा है और सीधे तोर पर अब चितावनी दे दी है गठ बंदन को तोड़ने की गठ बंदन तोड़ देंगे और गठ बंदन तोड़ दिया तो सरकार गिर जाएगे में बताईए कहां 21 तोपों की सलामी की बात हो रही है और कहां सरकार बच नहीं पा रही है बीजेपी की धबल इंजिन की सरकार तूटने के कगार पर है खबर बड़ी खबर निकलकर के सामने आए यह मणीपूर से और मनीपूर में बीजेपी के जो सयोगी हैं उन्होंने सीधे तोर पर नरेंदर मोदी को कह दिया है हालात को सुधारो क्योंकि वहाँ पर बीजेपी बड़ी पार्टी है सरकार में है हालात को सुधारो और दूसरा बीजेपी सेंटर में है नहीं तो हम टाटा बाई बाई कह देंगे दूसरी जो बड़ी बात हुई है दूसरी बड़ी बात ये हुई है कि कॉंग्रेस ने आज प्रेस कॉंफरेंस की है और कॉंग्रेस ने प्रेस कॉंफरेंस करके आज से 22 साल पहले 22 साल पहले क्या कुछ हालात थे उन हलातों को लेकर के नरेंदर मोदी को जो है और दस पार्टियों के नेता दिल्ली के अंदर रुक करके नरेंदर मोदी से मिलने का इंदार कर रहे हैं कि अमेरिका दोरे पर जाने से पहले दस मिनट के लिए सही आदे घंटे के लिए सही एक बार नरेंदर मोदी मिल तो लें अब तो किसी राज्य में चुनाव नहीं चल रहे हैं उनकी चुनाव विरेलिया भी खतम हो गई है तो कम से कम आप जब बाहर जा रहे हैं विदेश जा लें और इसको लेकर के 10 जून से लगाता डिमांड हो रही है इस पर भी आएंगे लेकिन सबसे पहले सबसे पहले जो सबसे बड़ी खबर है वो यह है सबसे बड़ी खबर है और बीजेपी के लिए बुरी खबर है मनीपूर में नहीं सुद्रे हालात तो तोड़ सकते हैं बीजेपी के साथ में गठ बंदन सिधा तोर पर इस बात को कह दिया है एंपीपी के रास्टियो पाध्यक्स है वाई जाएकुमार और इन्होंने जो है यह चेतावनी दी है इन्होंने कहा है कि अगर आने वाले दिनों में स्थिति नहीं सुद्री तो हम बीजेपी के साथ म अपने समिक्रणों पर विचार करने के लिए मजबूर हो जाएगी हम मूख दर्सक बन करके नहीं रह सकते हैं मूख दर्सक यह नहीं गूंगे दर्सक बन करके नहीं रह सकते हैं गूंगा हो जाए और गूंगा हो करके जो है वो चुपचाप बैठ करके देखते रहें वो क आठ में से इकतिस जो है वो आकड़ा है कि इकतिस इसके पास उसकी सरकार मनीपुर में किसी की सरकार नहीं गठबंदन की सरकार है अलाइश सल रहा है बीजेपी की जो है वो उनतिस सीटें 29 सीटे बीजेपी की कॉंग्रेस की 10 सीटे 10 सीटे जिस पार्टी ने भी चेताओ नहीं दिये उसकी है 10 सीटे उसके साथ जेडियों की तीन सीट है आठ जो है वो अन्य है तो यह इस तरह से आकड़ा है अब आप कहेंगे कि देखो वाई ख़बर खराब हो गई ख़बर में दम खराब है चलो बंद करो अगर आपको ऐसा लग रहा हो कि ख़बर जो है वो खराब है और जबरदस्ती इस ख़बर को बनाया जाए यह इस ख़बर को क्यों सुना जाए तो आप सुनिए यह जरा देखेंगे आप यह तो यहां पर विदायकों की सिती है विदायकों की तो हा मनिपूर में कानू निवस्ता खतम हो चुकी है यह इनोंने का है जब सांसद इस बात को कह रहे हैं कि मनिपूर में कानू निवस्ता खतम हो चुकी है और मैंने मौजुदा सरकार देखिए और आगे सुनिए मौजुदा सरकार शांती वस्ता बनाने में विफल रही है मैंने प सरकार है वो अपनी सरकार जो है वो कानुन वैस्ता को बनाने में बचाने में पूरी तरह से फेल हो चुकी है मोधी के मंतरी खुद इस बात को कह रहे हैं तो सोची विधायक क्या कह रहे होंगे जो सांसत जिनका दिल्ली के अंदर बंगला है अराम से रह रहे हैं मोधी के मंतर में से बीजेपी के साथ कितने विधायक रहेंगे ये भी सवाल है क्योंकि सीधे तोर पर यहां पर विपक्स की सरकार बन सकती है 10 कोंग्रेच की 10 NPP के 20 तीन हो गए जो है वह जेडियू के 23 और 8 हो गए जो है वह अन्ने के 31 के साथ में जो है वो यहां पर मिल करके कॉंग्रेस की सरकार जो है वो यहां पर गठबंदन की सरकार बन सकती है और हो सकता है कि यहां पर 29 में से जो है वो कुछ विदायक बीजेपी के टूट करके आजाएं दस विदायक पांच विदायक दो त्याही का ले जो आकड़ा है वो कंप्लीट करके फिर दल सब्सक्रादी नेताओं ने कहा कि हमने उनकी मदद की थी खेर अब आगे चलिए आज जो एक बड़ी ओर डिवलप्मेंट हुआ है कॉंग्रेस ने प्रेस कॉंफरेंस किया है दिल्ली के अंदर और कॉंग्रेस ने अपने मंच से इस बात को कहा है कि विपक्स की दस पार्ट के दस प्रतिनी दी पीम मोदी से मुलाकात के लिए इंतजार कर रहे हैं लेकिन मोदी जी जो है वो शायद अपनी अपनी अमेरिका की पैकिंग में लगे वे हैं और इसलिए जो है मुलाकात का समय नहीं मिल पा रहा है दूसरी चीज जो है वो आप देखिए कॉंग्रेस ने सबंगला सीम सेकेडरी एयट जला दिया गया था और साड़े तीण महिने के लिए ब्लोक रहा था तब देश के प्रदान मंतरी सीरिया टलवПр двух वाजपेई जी थे और सबी पार्टीयों की मांग पर ये नो मिनिट की वीडियो है और मैं चाहता हूं पूरी वीडियो आप देखें नो मिनिट की वीडियो है लेकिन पूरी वीडियो आप देखें और समझे इस बात को कॉंग्रेस जो है वो अपने मंद से अपने मंद से अटल बहरी वासपी की तब की परसंसा कर रही है और पू पार्टे को बुला करके बैटकी थी लेकिन मोदी से मिलने के लिए दस पार्टी इंतजार कर रही हैं दिल्ली के अंदर ठहरी हैं मोदी जी मिल नहीं पा रहे हैं क्या वाकी भूजदा पैकिंग है या कुछ हो रहे हैं सोची जरूर इस वीडियो को आखरी तक जूरूर देख अगबारों के हेड्लाइन अगर आप देखेंगे 19 तारीक के आपको ख़बर मिलेगी इमफाल जल रहा था विधान सवा जलाया गया स्पीकर का बंगला जलाया गया चीफ मिनिस्टर सेक्रेटेरियट जलाया गया और करीब तीन साड़े तीन महिने के लिए ब्लॉकेड रहा 18 जून 2001 पहली बार मनिपूर जला तब के प्रधान मंत्री श्री अटल बिहारी वाचपाई थे सभी पार्टियों ने मांग की प्रधान मंत्री जी से कि हम आपसे मिलना चाहते हैं 24 जून 2001 मैं पढ़कर सुनाओंगा ये पी आई बी का रिलीज है अब तक पी आई बी ने इसको निकाला नहीं है अपने वेबसाइट से आप भी जा सकते हैं ये पी आई बी बी है 24 जून 2001 है एडलाइन है और पार्टी डेलीगेशन फ्रम मनिपूर मीट्स प्राइम मिनिस्टर 18 जून को मनिपूर जल रहा है छे दिन बाद सर्वद अलिय प्रधिर अलिय मंदल प्रधान मंत्री से मिलता है छे दिन बाद और ये प्रधान मंत्री कारियाले से क्या रिलीज आता है मैं आपको पढ़ूँगा an all party delegation from Manipur called on the Prime Minister Shri Atal Bihari Vajpai here today कारने की 24 जून 2001 the delegation leader submitted to him a memorandum they gave a detailed account of the latest situation in Manipur the Prime Minister gave them a patient hearing the Prime Minister gave them a patient hearing the Prime Minister referred to the unanimous decision taken at their meeting with the Home Minister Shri L.K. Advani yesterday याने की 23 जून 2001 that various aspects arising out of the ceasefire will be reviewed ये ceasefire नागाओं के साथ था और ये जो हिंसा के अटना हुए थे ये नागा सीसफायर समझवता से लेकर हुआ था he reiterated the union government's assurance that the territorial integrity of Manipur will be preserved another meeting with the leaders from Manipur would be held on the 8th of July 2001 by when the Home Minister would have returned from his tour अद्वानी जी बाहर जा रहे थे देश के बाहर आठ जूलाई को उनोंने फिर से his delegation से बोला कात की the Prime Minister has appealed to the people of Manipur Prime Minister has appealed to the people of Manipur to maintain calm and help the administration in restoring normalcy in the state they should not give any credence to rumors ये प्रधान मंत्री कार्यालाई के ओर से एक release था जो आज भी P.I.B. आर्काइव में आपको मिलेगा ये है 24 जून 2001 हिंसा होता रहा तंगे होते रहे मरीपूर में शांती वापस नहीं आई आठ जुलाई 2001 और ये भी P.I.B. के आर्काइव से है आर्काइव क्या कुछ कभी कभी फाइदा होता है विपक्ष की पार्टी उंको आठ जुलाई 2001 को Prime Minister has appealed to the people of Manipur ये प्रेस रिलीज नहीं है ये प्रधान मंत्री का appeal है Manipur की जनता को मैं पढ़कर सुना होंगा ये खुद प्रधान मंत्री का appeal है प्रधान मंत्री कहते हैं 8 जुलाई 2001 को MPs and MNAs from all political parties from Manipur called on the Prime Minister Shri Atal B.R.E. वाचपाई here today यानि की प्रधान मंत्री 21, 24 जुन को मिलते हैं सर्वद अलिय प्रधानिदी मंदल से और 8 जुलाई को दूसरी बार मंत्री दो बार बोलागात होती है प्रधान मंत्री की following is the text of the Prime Minister's appeal ये मेरा शब्द नहीं है प्रधान मंत्री का शब्द है ततकालीन प्रधान मंत्री का शब्द है following is the text of the Prime Minister's appeal on the occasion I प्रधान मंत्री I express the grief of the people of the country and my personal grief at the loss of precious innocent lives in Manipur 15 लोग मारे गए थे 18 जून को 15 लोग as someone who is fully conscious of their sentiments emotions problems and grievances I appeal to the people of Manipur to maintain peace and calm it shall be the endeavor of my government to ascertain and understand the viewpoint of the people and redress them to the best of our ability through a process of democratic dialogue I have already assured I have already publicly assured the people of Manipur and I once again reiterate that the territorial integrity of Manipur shall be maintained I will take the first opportunity to be with you in Manipur Shri Swami Jho MOS has already interacted with you and brought your problems and grievances to my notice I also invite various leaders of Manipur to come to Delhi and meet me personally so that your problems could be discussed in a free and frank manner in the meantime we shall review the ceasefire agreement Naga ceasefire agreement including the words without territorial limits presently incorporated in the agreement so as to ensure that all doubts about preserving integrity of Manipur and other states of the North East are removed I once again appeal to you to remain calm and help the administration restore normalcy in the state to create a congelian environment for progress and development in Manipur So, so, Sathiyon Pradhan Mantri Attal Bihari Vajpai Ji two baaar meet you Pradhan Mantri Attal Bihari Vajpai appeal appeal kaarty 2001 and and we have here them and we are here there and we have on the 5th party in the 5th party we have 40 days हो गए है प्रधान मंत्री ने अपनी चुपी नहीं तोड़ी है कोई बयान नहीं कोई अपील नहीं कोई संदेशा नहीं और ये तीन दिन से यहां इंतजार कर रहे हैं और अभी भी उम्मीद करते हैं कि 20 तारिक के पहले उसके बाद में प्रधान मंत्री अमरीका विजिट में व्यस्त हो जाएंगे और इजिप्ट भी जाना है 20 तारिक के पहले इनको एक मौका मिलेगा